राधे राधे एवरीवन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सुनेंगे वरूथिनी एकादशी की पौराणिक व्रत कथा कहानी। 4 मई 2024 दिन शनिवार के दिन वरूथिनी एकादशी पड़ रही है दोस्तों। हिंदू धर्म में प्रत्येक माह शुक्ल पक्ष और कृष्ण पक्ष में दो एकादशी व्रत आते हैं। सभी एकादशी व्रत का अपना एक विशेष महत्व होता है। कहते हैं कि एकादशी का व्रत रखने से व्यक्ति को शारीरिक और मानसिक कष्टों से मुक्ति मिलती है, साथ ही मृत्यु के बाद मोक्ष की प्राप्ति होती है। बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी को वरूथिनी एकादशी कहा जाता है दोस्तों, और इस साल ये 4 मई 2024 दिन शनिवार को पड़ रही है। एकादशी के दिन भगवान विष्णु और भगवान श्री कृष्ण का पूजन किया जाता है। पूजा के दिन व्रत कथा अवश्य पढ़नी चाहिए। आइए सुनते हैं वरूथिनी एकादशी की पौराणिक व्रत कथा कहानी। पौराणिक कथा के अनुसार एक बार भगवान श्री कृष्ण से युधिष्ठिर ने वरूथिनी एकादशी व्रत कथा के महत्व के बारे में बताने के लिए कहा। तब श्री कृष्ण ने कहा, जो व्यक्ति इस व्रत को रखता है उसे पुण्य की प्राप्ति होती है। इससे संबंधित कथा है कि नर्मदा नदी के तट पर राजा मानधाता का राज्य था। राजा मानधाता दानी और धर्मात्मा दोनों थे। एक बार जब वे जंगल में तपस्या कर रहे थे तो एक भालू आ गया और उनका पैर चबाने लगा। फिर वह राजा को घसीट कर जंगल के अंदर ले गया, जिसके कारण राजा की तपस्या भंग हो गई और वे घायल हो गए। तब उन्होंने अपने मन में हरि विष्णु का ध्यान किया और अपने प्राणों की रक्षा के लिए प्रार्थना की। भगवान विष्णु ने उनकी प्रार्थना को स्वीकार कर भालू को प्रकट होकर अपने चक्र से मार गिराया, लेकिन भालू के बार से राजा मानधाता अपंग हो गए। उन्हें काफी दुख और कष्टों का सामना करना पड़ा। ऐसे में उन्होंने भगवान विष्णु से शारीरिक और मानसिक पीड़ा को दूर करने का उपाय पूछा। तब भगवान विष्णु ने कहा कि तुम्हारे पुराने कर्मों का फल तुम भोग रहे हो, ऐसे में तुम मथुरा जाकर बैसाख माह के कृष्ण पक्ष की एकादशी का व्रत रखो और साथ ही मेरे बराह अवतार की पूजा करो। ऐसा करने से दुख दूर होंगे और सभी कष्टों से छुटकारा मिलेगा। आइए दोस्तों, अब जानते हैं वरूथिनी एकादशी की सरल पूजा विधि क्या है। वरूथिनी एकादशी तिथि के दिन सुबह सूर्योदय से पहले उठकर शौच आदि से निर्वर्त होकर स्नान आदि कर लें। इसके बाद व्रत करने का संकल्प लें। उसके बाद भगवान विष्णु को अक्षत यानी चावल, दीपक, नैवेद्यम यानी बतासा आदि सोलह सामग्री से उनकी विधिवत पूजा करें।
फिर यदि घर के पास ही पीपल का पेड़ हो तो उसकी पूजा भी करें और उसकी जड़ में कच्चा दूध चढ़ाकर घी का दीपक जलाएं। घर से दूर है तो तुलसी का पूजन कर लें। पूजन के दौरान ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः के मंत्र का जप करते रहें। फिर रात में भी भगवान विष्णु और लक्ष्मी माता की पूजा अर्चना करें। पूरे दिन समय समय पर, पूरे दिन समय समय पर भगवान विष्णु का स्मरण करें। रात में पूजा स्थल के समीप जागरण करें। एकादशी के अगले दिन द्वादशी को व्रत खोलें। यह व्रत पारण मुहूर्त में खोलें। व्रत खोलने के बाद ब्राह्मण या किसी गरीब को भोजन अवश्य कराना चाहिए। आइए अब आपको बताते हैं वरूथिनी एकादशी व्रत के नियम क्या क्या हैं। पहला नियम है, इस दिन कांसे के बर्तन में भोजन नहीं करना चाहिए। दूसरा है, मांस और मसूर की दाल का सेवन नहीं करना चाहिए। तीसरा नियम है, चने का और कोंदों का साग नहीं खाना चाहिए। साथ ही शहद का सेवन भी निषेध माना गया है। चौथा नियम है, एक ही वक्त भोजन कर सकते हैं, दो वक्त नहीं। पांचवा नियम है, इस दौरान स्त्री संग शयन करना पाप माना गया है। छठा नियम है, इसके अलावा पान खाना, दातुन करना, नमक, तेल अथवा अन्न वर्जित है। सातवां नियम है, इस दिन जुआ खेलना, क्रोध करना, मिथ्या भाषण करना, दूसरे की निंदा करना एवं कुसंगत त्याग देना चाहिए।